देश में सोने और चांदी की नई Jewellery की खरीदारी आम बात है। वहीं कुछ लोग पुरानी Jewellery को बेचकर या फिर कहिए एक्सचेंज कर नई Jewellery भी बनवाते हैं। यही वजह है कि भारत में सोने की खपत पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है। लेकिन दिक्कत तब होती है जब आप ज्वैलर के पास अपने पुराने जेवर को लेकर जाते हैं। दरअसल ज्वैलर मौजूदा भाव के ऊपर कुछ फॉर्मूला लगाकर आपको पैसे दे देता है और आपको लगता है कि आपको कम पैसे मिल रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे कि पुरानी Jewellery की वापसी के समय सोने का भाव कैसे तय होता है। आपको बता दें कि आपकी Jewellery की कीमत शुद्धता पर निर्भर करती है। तो आइए आपको बताते हैं कि आप अपनी Jewellery की शुद्धता को कैसे समझ सकते हैं। आपको बस ये जानना होगा कि आपकी Jewellery कितने कैरेट की है। अब समझ लीजिए कि आपकी Jewellery अठारह कैरेट की बनी है तो इसकी प्योरिटी कैसे तय होगी। दरअसल आपको इसके लिए बहुत बड़ा मैथमेटिशियन होने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको करना ये है कि अठारह कैरेट को एक मैजिकल नंबर से गुणा करना है और आपकी Jewellery की प्योरिटी निकल आएगी। अब आपको हम बताने जा रहे हैं कि आखिर वो मैजिकल नंबर क्या है। दरअसल वो मैजिकल नंबर चार दशमलव एक छः छः है। अब अठारह कैरेट को चार दशमलव एक छः छः से गुणा करेंगे और आपको चौहत्तर दशमलव नौ आठ आठ फीसदी का आंकड़ा मिलेगा, यानी कि आपकी Jewellery करीब पिछहत्तर फीसदी शुद्ध है। जबकि इसके अलावा इसमें तकरीबन पच्चीस फीसदी अन्य धातुओं का मिश्रण किया गया है ताकि Jewellery को हार्ड किया जा सके। इसी तरह आपकी Jewellery अगर बाईस कैरेट की है तो इसकी शुद्धता भी इसी तरह से निकलेगी। आपको बता दें कि Jewellery बनाने के लिए सोने के साथ अतिरिक्त अन्य धातुएं भी मिश्रित की जाती हैं ताकि Jewellery बनने के बाद वो अपनी शेप में रहें। अगर आपने प्योर सोने की Jewellery बनाने की कोशिश की तो वह अपने आकार में नहीं रह पाएंगी। यहाँ एक बात ध्यान देने वाली ये है कि ये मैजिकल नंबर नौ कैरेट के नीचे काम नहीं करता है। अब सबसे आखिर में हम आपको बताते हैं कि आपकी Jewellery का रिटर्न रेट कैसे तय होगा। मान लीजिए कि आपकी Jewellery अठारह कैरेट की है और उसका वजन दस ग्राम है और आज के सोने का मौजूदा भाव अड़तीस हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम का है, तो अब कैसे रिटर्न रेट निकलेगा? तो जैसा कि आपको पता है कि सबसे पहले ये करना है कि अठारह कैरेट की शुद्धता यानी चौहत्तर दशमलव नौ आठ आठ को अड़तीस हज़ार रुपये के साथ गुणा करना है और उसके बाद आपको अठारह हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये का आंकड़ा मिलेगा, यानी कि आपकी Jewellery को इस रेट पर वापस किया जा सकता है। हालांकि दुकानदार इस रेट को नीचे करके भी लगा सकता है क्योंकि दुकानदार को भी पुरानी ली गई Jewellery को फिर से रिफाइन करना होगा और जिसमें काफ़ी खर्च लगता है। अब आपको अठारह हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये से कुल वजन का गुणा करना होगा तो आपको कुल रिटर्न प्राइस मिल जाएगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा और आप बिजनेस जगत से जुड़े कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि बिजनेस सेक्टर से जुड़ी ताज़ा खबरें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप तक पहुंच सकें।